नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग बायोलॉजी डिस्कस कर रहे थे RRB NTPC और GROUP-D exam के लिए। तो देखिए जितने भी लेक्चर्स हमने अभी तक कवर किए हुए हैं बायोलॉजी के, तो हमने इसका अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो आप लोग जो है वहाँ से सारे वीडियो को देख सकते हैं। और देखिए ये जो है आपका खासकर GROUP-D exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि हम जो है इसमें काफ़ी डेप्थ में जो है कवर कर रहे हैं। और इसके अलावा देखिए हमने इसका पूरा कंप्लीट पीडीएफ नोट्स भी आपको प्रोवाइड किया हुआ है, तो इसका भी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। तो पीडीएफ को जो है आप लोग उसमें देख सकते हैं, उसमें पूरा कंटेंट आपको मिल जाएगा जो भी हमने अभी तक आपको टॉपिक पढ़ाए हुए हैं। और साथ में जो भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए तो उन सभी को हमने इसमें ऐड किया हुआ है। तो उसका लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग वहाँ पर जाके इसको स्टडी कर सकते हैं बाई करने के बाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्लास। तो प्रीवियस क्लास में हमने जो है आपको बताया था, प्रीवियस क्लास में आपको जैसे कि प्लांट का स्टडी हम लोग कर रहे थे, उसमें हमने देखा था फ्रूट्स के जितने भी आपके टाइप्स होते हैं और साथ में जो न्यूट्रिशन के जो मोड होते हैं, तो वो ये सारे जो आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। तो वहाँ पे जो आपका प्लांट का जैसे प्लांट किंगडम से रिलेटेड आपके जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके थे, तो वो आपका जैसे फिनिश हो जाता है वहाँ पर आपका। और उसमें मेनली जो जितने भी पार्ट्स आपके दिए गए हैं, जैसे जो भी आप जो प्लांट का जो मॉर्फोलॉजी की जाती है, स्टडी की जाती है, लीव्स प्लांट के लीव्स के बारे में होगा या फिर फ्रूट्स के बारे में, फ्लावर्स के बारे में होगा, तो हमने हर एक चीज़ को डिटेल में कवर किया हुआ है। और ये जो आपका प्लांट किंगडम से रिलेटेड जो रहेगा आपका, तो ये लास्ट टॉपिक रहेगा। इसमें हम लोग देखेंगे PHOTOSYNTHESIS के बारे में। तो ये जो है आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इनसे आपका क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं एग्जाम में आपके। तो देखिए जो PHOTOSYNTHESIS है, तो ये आप लोग जानते भी होंगे कि एक प्रोसेस है जिससे कि जितने भी ग्रीन प्लांट जो होते हैं ना, वो अपना खुद का ही भोजन, स्वयं का ही भोजन वो तैयार कर सकते हैं। क्योंकि देखिए प्लांट के अंदर में क्लोरोफिल प्रेजेंट रहती है और क्लोरोफिल में अंदर आप जानते हैं कि वो पिगमेंट प्रोड्यूस होती है कि जो ऑब्जर्व करती है सनलाइट को, और उसके बाद जो है वाटर को ऑब्जर्व करते हैं रूट से, और इसके बाद फिर जो है वहाँ पे PHOTOSYNTHESIS PROCESS formation होगी और वो जो है फिर फूड तैयार करते हैं अपने से। इसीलिए जो है प्लांट जो होते हैं उसको ऑटोट्रॉफ बोले जाते हैं। तो PHOTOSYNTHESIS आपका एक प्रोसेस है जिसमें कि प्लांट जो है ये एनर्जी का यूज़ करते हैं फ्रॉम सनलाइट से। सनलाइट आप जानते हैं कि ये एबिडेंटली अवेलेबल है इन्वायरमेंट में, और प्लांट जो है अपना यहीं से एनर्जी लेंगे। और इसके साथ में जब देखिए जो फॉर्मेशन होता है इसके अंदर में, तो वहाँ पे ग्लूकोज की फॉर्मेशन होती है और कार्बन डाइऑक्साइड ये भी जो है आपका एनवायरनमेंट से ही मिल जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है और आप जानते हैं कि प्लांट जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को ऑब्जर्व करती है PHOTOSYNTHESIS PROCESS के लिए। और साथ में वाटर के जो है यहाँ पे आपका रहता है, यानी कि वाटर जो ये सूट से रूट से आती है ये, और इस तरीके से PHOTOSYNTHESIS का प्रोसेस आपका रहता है। और बाद में ये रिलीज करती है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की फॉर्मेशन होती है। तो यहाँ पे मेनली आपका क्या होगा फॉर्मेशन, ग्लूकोज की फॉर्मेशन होगी सनलाइट का यूज़ करते हुए। और उसके अलावा क्या क्या कंपोनेंट यूज होते हैं इसमें, तो कार्बन डाइऑक्साइड आपका हो गया और साथ में वाटर आपका हो गया।
तो मेनली देखिए यहाँ पे जो प्रोसेस आपका रहता है कार्बन डाइऑक्साइड, मतलब कि जो PHOTOSYNTHESIS का जो प्रोसेस इसमें आपका है, तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड आप जानते हैं कि अबंडेंटली अवेलेबल हो एटमॉस्फेयर में, और वाटर जो आपका रहता है यहाँ पे जैसे ये आपको मिल जाता है जड़ से, यानी कि जो रूट है वहाँ से, तो इसमें जब लाइट के प्रेजेंस में इन दोनों का जब रिएक्शन होगा तो ग्लूकोज की फॉर्मेशन होती है। तो मेनली इसे जो आपका ये शुगर है C six H twelve O six और साथ में ऑक्सीजन रिलीज होती है। फिर बाद में आप केमिकल को बैलेंस भी आप कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये है आपका प्रॉपरली केमिकल इक्वेशन जो PHOTOSYNTHESIS के प्रोसेस में होती है। तो मेनली इसमें प्लांट जो है सनलाइट का यूज करता है एनर्जी के रूप में, ताकि यहाँ पे केमिकल रिएक्शन होती है और उसके बाद फिर आपका ग्लूकोज की फॉर्मेशन होती है। तो यहाँ पे कौन-कौन से कंपोनेंट आपके रहते हैं, जैसे रिएक्टेंट में और प्रोडक्ट में आपका क्या फॉर्मेशन होती है, तो ये चीज़ आपसे बराबर पूछी जाती है। तो मेनली रिक्वायरमेंट आपका रहता है कार्बन डाइऑक्साइड का, जो कि इन्वायरमेंट से इजिली अवेलेबल है, और वाटर आपका वो रूट से अवेलेबल हो जाती है, और सनलाइट के प्रेजेंस में यानी कि लाइट के प्रेजेंस में ये रिएक्शन होती है। और देखिए ये नेचुरल लाइट में आपका रहता है दैट इज सन, ये आर्टिफिशियली भी PHOTOSYNTHESIS PROCESS जो किया जा सकता है यहाँ पे, तो ये चीज़ हम लोग लेटर ऑन डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे जैसे जो लीव्स जो होते हैं ना, जो पत्ते होते हैं प्लांट के, उनको बोला जाता है फूड फैक्ट्री प्लांट के, क्योंकि देखिए इसी के अंदर में क्लोरोफिल प्रेजेंट रहती है जो कि सनलाइट को ऑब्जर्व करते हैं। और इसके अलावे जो लीव्स जो होते हैं यानी कि जो पत्ते होते हैं, तो वो जो है सी ओ टू को भी ऑब्जर्व करते हैं। और मेनली देखिए जो सी ओ टू आपके ऑब्जर्व जो करते हैं यहाँ पर आपका ये ए बी आपका होगा, यहाँ पे आप लोग इंप्रूव कर लेना इसे। तो ये डे टाइम में करते हैं यहाँ पे, क्योंकि देखिए जो दिन के समय होता है तो उस समय जो प्लांट के अंदर में जो स्टोमेटा होती है तो ये आपका ओपन रहता है और यही ऑब्जर्व करते हैं। और इसके अलावा सॉइल से ये वाटर को ऑब्जर्व करते हैं, और इन दोनों का रॉ मटेरियल के हेल्प से जो है वाटर और सी ओ टू का जो लीफ है ये सिंथेसाइज करते हैं फूड को, और इस प्रोसेस को बोला जाता है PHOTOSYNTHESIS। तो अब इस टाइम में देखिए क्या होता है यहाँ पे ना कि जो प्रोसेस आपका है जैसे PHOTOSYNTHESIS का यहाँ पे, तो ये लीफ से ही आपका रहता है, स्टोमेटा ओपन रहती है, क्योंकि लाइट जैसी पड़ती है तो स्टोमेटा ओपन हो जाती है। लेकिन अगर मान लीजिए कि सनलाइट नहीं रहता है, जैसे रात हो जाती है, तो उस समय क्या होगा कि जो स्टोमेटा आपका है तो ये क्या आपका रहेगा वो क्लोज हो जाती है, उस समय एंटर नहीं कर पाएगा। दिन में ही रहता है कि सनलाइट जैसे ही पड़ेगा तो स्टोमेटा आपका डे टाइम में क्या रहेगा, ओपन हो जाएगा और सी ओ टू एंटर करती है लीफ में। तो इसीलिए PHOTOSYNTHESIS का जो प्रोसेस आपका वो रात में उतनी मात्रा में नहीं होती जितना आपका दिन में होती है। और दिन में मतलब रात में जो रहता है ये जस्ट प्रोसेस उल्टा हो जाता है, यानी कि जो पेड़ है तो वो कार्बन डाइऑक्साइड ऑब्जर्व करने की बजाय वो ऑक्सीजन को ऑब्जर्व करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उस समय लाइट नहीं रहती है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपको पूछा गया था प्रीवियस ईयर में, हम लोग क्वेश्चन भी साथ साथ करते चलेंगे। क्वेश्चन आपका है कि what is C twelve H twenty two O eleven is also known as. तो ये जो है आपका इसे और क्या नाम से बोला था, इसको क्या हम लोग बोलते हैं। तो मेनली देखिए आपका एक शुगर है जो कि PHOTOSYNTHESIS में आपका फॉर्मेशन होती है, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका हो जाएगा। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि the end product of PHOTOSYNTHESIS is, तो PHOTOSYNTHESIS का एंड प्रोडक्ट क्या होता है। तो इसमें देखिए दिया हुआ है कार्बन, कार्बोहाइड्रेट दिया हुआ है, प्रोटीन, लिपिड या फिर एस्टोराइड आपका दिया हुआ है। तो देखिए जो इन प्रोडक्ट आपका रहता है photosynthesis का, तो यहाँ पे आप जानते हैं कि शुगर की फॉर्मेशन होती है, और शुगर क्या आपका यहाँ पे है, तो ये कार्बोहाइड्रेट ही है। कार्बोहाइड्रेट के रिगार्डिंग हमने आपको पूरे डिटेल में आपको पढ़ाया हुआ है। उसमें मेनली आपके जैसे बहुत सारे टाइप कार्बोहाइड्रेट आपके होते हैं, उसमें तो मेनली कार्बोहाइड्रेट की ही जो है फॉर्मेशन होती है। जैसे कि आपका यहाँ पे शुगर आपका हो गया, तो ये भी क्या है, कार्बोहाइड्रेट का ही फॉर्म आपका है। तो इस तरीके से इन प्रोडक्ट क्या होता है इसका, कार्बोहाइड्रेट, और साथ में ऑक्सीजन भी रिलीज होती है। लेकिन इन प्रोडक्ट में आपका जो भी ऑप्शन में रहेगा तो उसको आपको मार्क करनी है। तो इसलिए राइट आंसर क्या है इसका होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर आपका, दैट इज कार्बोहाइड्रेट. और देखिए जो photosynthesis जो प्रोसेस आपका होता है ना यहाँ पे, तो इसमें जो प्राइमरी प्रोडक्ट जो रहता है आपका, तो वो है कार्बोहाइड्रेट जो फॉर्मेशन होती है, तो इसे हम लोग ग्लूकोज भी हम लोग बोलते हैं हम लोग। और यहाँ पे जो रिएक्शन आपका रहता है तो वो है रेडॉक्स रिएक्शन होती है, इसमें रिडक्शन प्रोसेस आपका रहता है, तो इसे हम लोग रेडॉक्स रिएक्शन भी बोलते हैं हम लोग photosynthesis को। यानी कि जो फॉर्मेशन आपका हो रहा है यहाँ पर, जैसे कि आपका ग्लूकोज की फॉर्मेशन हो रही है, तो ये आपका एक रेडॉक्स रिएक्शन है, क्योंकि यहाँ पे रिडक्शन हो रहा होगा। तो ये चैप्टर आप लोग जब पढ़े होंगे केमिस्ट्री का, जो कि इसमें ऑक्सीडेशन रिडक्शन का, तो वहाँ पे आपको ये क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए जो O2 आपका है, तो ये जो है ऑब्टेन होती है बाय फोटोलिसिस ऑफ वाटर का, यानी वाटर फोटोलिसिस जो होती है ना वाटर का यहाँ पे, तो उसके चलते O2 obtain होती है। और इसी का जैसे देखिए स्टोमेटा हमने आपको बताया था कि ये CO2 enter करता है डे के समय में, यानी कि जब दिन रहता है उस समय, क्योंकि उस समय जब लाइट पड़ती है तो स्टोमेटा आपका ओपन हो जाता है। लेकिन यही देखिए अगर रात होगा, लाइट नहीं पड़ेगी, तो जो स्टोमेटा रहता है तो ये क्लोज हो जाती है। जैसा कि आप फिगर में यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये है आपका स्टोमेटा क्लोज का, ये लीफ का जैसे कि ओवरव्यू आपका ब्रॉड इमेज दिया हुआ है यहाँ पे, माइक्रोस्कोपिक व्यू है, तो स्टोमेटा आपको माइक्रोस्कोप के अंदर में दिख जाएगा। तो ये डे टाइम के समय में ये जो है आपका ये ओपन हो जाता है और रात के समय ये क्लोज हो जाती है। तो यही आपका दिया हुआ है यहाँ पे कि during the night time stomata closes and CO two cannot enter, तो रात के समय CO2 enter नहीं कर पाएगा। और ये चीज़ हमने आपको बताया था कि जैसे photosynthesis का जो प्रोसेस आपका है, तो ये तो नेचुरल लाइट जैसे कि सनलाइट के प्रेजेंस में तो होते ही है, ये आर्टिफिशियल लाइट में भी कराए जा सकते हैं इसमें। लेकिन जो आर्टिफिशियल लाइट जो इंतजाम किया था यहाँ पे, तो वो आपके जैसे visible light spectrum of light की होनी चाहिए, तभी जो आपका ये हो सकता है। अब देखिए जो प्रोसेस होता है आपका photosynthesis का, तो ये जो है आपका सोलर एनर्जी जब यूज़ कहती है तो उस समय आपका यहाँ पे वन परसेंट से भी यूज़ होती है यहाँ पर आपका। तब समझ सकते हैं कि कितना कम जो है एनर्जी यूज़ करती है यहाँ पर। और इसके साथ में अगर आप लोग आर्टिफिशियल लाइट की बात करते हैं, जैसे सनलाइट के प्रेजेंस में तो होती ही है, लेकिन अगर इसे आर्टिफिशियल लाइट के प्रेजेंस में अगर करानी होगी photosynthesis, तो उस सेंस में जो है लाइट आपका कौन सा है तो वो आपको चूज़ करना होगा। और मतलब कि कौन सा लाइट आपको यूज़ करना है, तो वो प्रोडक्टिविटी किसमें ज़्यादा होगी, किसमें ज़्यादा आपका रिएक्शन होगा, तो ये कलर के जो मतलब कलर जो है तो उस पर डिपेंड करेगा। अब जैसे यहाँ पे ये दिया गया, मतलब कि रिसर्च पे पाया गया हुआ है कि जो photosynthesis का जो रेट होता है होने का, तो वो मैक्सिमम होता है रेड कलर में, रेड लाइट में ज़्यादा होती है, और इसके बाद फिर ब्लू लाइट में, और फिर येलो में आपका रहेगा, और सबसे कम होती है ग्रीन लाइट में। तो ग्रीन लाइट में सबसे कम होगा photosynthesis का जो रेट होगी, मैक्सिमम किसमें आपका होगा तो रेड कलर में होगा। तो इस बात को आप लोग ध्यान रखना है, ये भी आपसे पूछा आता है एग्जाम में आपका।
और इसके साथ साथ में देखिए एक टर्म आपका ये भी पूछा था प्रोडक्टिविटी से रिलेटेड कि photosynthesis का जो प्रोडक्टिविटी है तो ये मैक्सिमम कहाँ पे होती है, तो ये जो है आपका टेरेस्ट्रियल सिस्टम होती है, यानी कि जो लैंड बेस्ड जो इकोसिस्टम आपका है तो ये होता है प्रोडक्टिविटी सबसे ज़्यादा होती है। और ये तो आपका जैसे प्रोडक्टिविटी के मामले में लैंड इकोसिस्टम तो है, प्रोडक्टिविटी हम लोग यूज़ करते हैं उस टर्म को कि जिसमें कि मैक्सिमम मिनिमम एरिया में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करना, तो वो होता है प्रोडक्टिविटी उसकी। लेकिन देखिए जो ओवरऑल जो प्रोडक्शन आपका रहता है ना, तो वो मैक्सिमम जो होता है तो वो मैरीन इकोसिस्टम में होती है, यानी कि जो वाटर बेस्ड जो इकोसिस्टम है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो ओशियन मतलब जो अर्थ है तो वो था जैसे कि आपको टू थर्ड से कवर्ड है, तो यानी कि जो मेनली सेवेंटी फाइव परसेंट से भी ज़्यादा जो वाटर से कवर्ड है, तो मेनली जो मेरीन पे जो इकोसिस्टम है तो वहीं पे ओवरऑल प्रोडक्शन सब ज़्यादा होती है। लेकिन प्रोडक्टिविटी किसकी ज़्यादा है तो वो है टेरेस्ट्रियल बेस्ड इको, यानी कि लैंड बेस्ड इकोसिस्टम है। और आप लोग जानते हैं कि जो अमेजोन का जो जंगल है तो वो अकेला जो है और बहुत सारे ऑक्सीजन मतलब बहुत सारे परसेंटेज में जो है ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करती है। फिर अगला देखिए क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछेगा था प्रीवियस ईयर में, ये आपके GROUP-D एग्जाम में पूछा गया था कि R U B P enzyme is required for, तो आर यू बी पी एंजाइम जो है किस लिए रिक्वायर्ड होती है, तो ये देखिए रिक्वायरमेंट होता है photosynthesis process के लिए, तो ऑप्शन वन जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो जो आर यू बी पी आपका है ये, तो इसे देखिए फुल फॉर्म इसका होता है आपके राइबुलोस वन फाइव बायोसल्फेट, बायोफोस ये आपका दिया हुआ है यहाँ पे बायोफॉस्फेट है, सॉरी यहाँ पे आपका, तो ये है इसका full form ribo ribulose one five biphosphate. तो ये जो है आपका एक फाइव कार्बन शुगर आपका है जो रिएक्ट करता है सी ओ टू के साथ में, जो फर्स्ट स्टेप जो होती है ना काल्विन साइकिल का, तो ये उस समय ये रिएक्शन करता है आपका यहाँ पे, जो कि ये कार्बन को ये फिक्स करता है फोटोसिंथेटिक प्रोसेस में, जो आपका सिस्टम जो होती है इस केस में। तो और यहाँ पे जो रिएक्शन आपका रहता है ये कैटलाइज्ड आपका रहता है लार्ज रूबिस्को एंजाइम में आपका। तो अब यहाँ जैसे दिया हुआ है ना, तो ये एंजाइम आपका बेसिकली जो है तो ये रिक्वायरमेंट रहती है photosynthesis के लिए। तो बस आपको ये सिंपली याद रखना है कि ये किसके लिए रिक्वायरमेंट होती है, ये एंजाइम स्पेशल आपका है, तो ये आपका रहता है photosynthesis के लिए। फिर उसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका दिया हुआ है यहाँ पर आपका इसी से रिलेटेड है कि a plant remain in the dark, यानी कि एक प्लांट है उसे जो है डार्क में रखा गया सेवरल डेज के लिए और वो जो है फिर डाई कर गया, यानी कि वो मर गया, because it could not. अब प्लांट को जैसे माने हम लोग उसको रखा था डार्क में बहुत से दिनों के लिए, हमने उसे ऐसे ही रख दिया और वो आप लोग ये पाते हैं कि कुछ दिन के बाद वो जो है डाई कर गया, यानी कि वो सर्वाइव नहीं किया। तो ये किसके चलते ये हो रही है? तो यहाँ पे क्या रीजन हुआ होगा कि ब्रीथ नहीं कर रहा होगा, फोटोसिंथेसाइज नहीं हो रहा, रिमूव वेस्ट हो नहीं कर पा रहा या रिप्रोड्यूस नहीं कर पा रहा होगा। तो यहाँ पे मेन रीजन जो है इसका डार्क मतलब कि जो है डाई करने का, तो वह है photosynthesis का। क्योंकि देखिए कोई प्लांट को अगर डार्क रूम में रखते हैं हम लोग तो वहाँ पे लाइट प्रॉपरली आएगा नहीं, सनलाइट वहाँ पे आएगा नहीं, या फिर और भी कोई आर्टिफिशियल लाइट का इंतजाम ही नहीं है, तो photosynthesis का एक्टिविटी होगा ही नहीं। तो इस कारण से जो कोई भी प्लांट होगा तो वो तो डाई तो कर ही जाएगा। तो इसके पीछे रीजन क्या है कि एक जो ये जो है सिंथेसाइज नहीं, फोटोसिंथेसाइज नहीं कर पाया यहाँ पे। तो ऑप्शन टू आपका क्या होगा, करेक्ट होगा।
फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपका ये भी पूछा गया था आपके प्रीवियस ईयर में ही कि evaporation of water from the leaves of a plant is called. तो इवापोरेशन जो होती है ना वाटर का, जो लीव्स में जो वाटर जो रहते हैं तो वो प्लांट के, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसको देखिए बोलते हैं हम लोग ट्रांसपीरेशन। तो ट्रांसपीरेशन ये आपका फिनोमिना है जिसमें कि जो वाटर का, जैसे कि मान लीजिए ये क्या होता है, इवापोरेट कर जाते हैं यहाँ पे, तो ये जो है आपका डेफिनेशन ये आपसे पूछा गया सिंपली यहाँ पे ट्रांसपीरेशन आपका यहाँ पे दिया, और बाकी रेस्पिरेशन है, पर्सपिरेशन, इवापोरेशन आती है, टर्म जो है आपका इससे रिलेशन इसका नहीं है कोई भी। तो ट्रांसपीरेशन से ये आपका होता है कि इवापोरेशन हो जाती है वाटर का जो लीव्स में रहते हैं प्लांट के। फिर अगला देखिए दिया आपका यहाँ पे कि dash is not essential for photosynthesis. तो photosynthesis के लिए कौन सा इसमें असेंशियल आपका नहीं है, तो इसमें देखिए दिया हुआ है सी ओ टू, सनलाइट, क्लोरोफिल और ओ टू। तो देखिए जो photosynthesis का जो प्रोसेस रहती है आपकी, तो सी ओ टू तो रिक्वायरमेंट आपका रहता ही है, इसके अलावा सनलाइट, लाइट की भी जरूरत है, क्लोरोफिल की भी जरूरत होती है, ओ टू का देखिए ये एसेंशियल नहीं होती है, ओ टू तो खुद रिलीज ही होती है photosynthesis एक्टिविटी में। तो इस तरीके से क्या आपका होगा, ऑप्शन फोर यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। तो आपको देखिए यहाँ पे मेनली जो है टॉपिक पे फोकस करना है और साथ में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं तो वो भी आपको देखते चलना है। तो अगर आप लोग टॉपिक को अच्छे से पढ़े होंगे ना तो आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और भी क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग जो आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। दिया आपका यहाँ पे कि which type of light is best for photosynthesis in a plant. तो photosynthesis के लिए कौन सा लाइट जो है बेस्ट है प्लांट के लिए, तो इसमें देखिए दिया हुआ white light, red light, yellow light या फिर ग्रीन लाइट। तो देखिए जो photosynthesis का जो एक्टिविटी है तो ये आपका रहता है रेड लाइट में सबसे ज़्यादा होती है, बेस्ट होती है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि what is not true about the plant. तो प्लांट से रिलेटेड यहाँ पे कौन सा जो स्टेटमेंट आपका है वो ट्रू नहीं है, आपको बताना है। तो इसमें देखिए दिया हुआ है कि दे डू नॉट रेस्पायर, तो वो रेस्पायर नहीं करते हैं क्या, तो ये देखिए आपका जो है ऑप्शन गलत आपका दिया, मतलब ये ट्रू नहीं है आपका यहाँ पे, क्योंकि प्लांट भी रेस्पिरेशन करते हैं। तो यही आपका क्या होगा सही, क्योंकि इसमें नॉट ट्रू आपसे पूछा गया था, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट होगा। बाकी आप इसमें और भी आप देख सकते हैं ऑप्शन कि they make food from water and carbon dioxide. तो वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेजेंस में ही मतलब कि इन्हीं के चलते जो ग्लूकोज की फॉर्मेशन होती है, तो ये तो आपका सही है। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि their root absorb water from the soil. तो जो रूट जो होते हैं यानी कि जो जड़ें होते हैं तो वो मिट्टी से जल को अवशोषित करती है, ऑब्जर्व करती है, तो ये भी आपका सही है। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि flowers are their reproductive organ. तो जो फ्लावर होते हैं तो उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं। तो ये चीज़ हमने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि फ्लावर से ही जो है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन रहते हैं उसी में, और उसी से फिर फ्रूट्स बनती है। तो ये जो है आपका ऑप्शन डी भी सही दिया हुआ है इसमें। इसमें गलत आपका क्या दिया हुआ है कि they do not respire, respire वो करते हैं, तो ऑप्शन ए जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि फाइटो हार्मोन्स आर, तो फाइटो हार्मोन जो है तो ये क्या होते हैं। तो देखिए जो फाइटो हार्मोन जो रहते हैं ना तो ये सब्सटेंस होते हैं जो कि photosynthesis के लिए यूज होते हैं। तो प्लांट हार्मोन सिंपली इसको बोलते हैं हम लोग, फोटो हार्मोन्स के हम लोग इसको सिंपली बोल सकते हैं हम लोग। तो ये वो ऐसे केमिकल होते हैं जो कि प्लांट्स में ही प्रोड्यूस रहते हैं आपका यहाँ पे।
और ये जो है प्लांट के जो उनके ग्रोथ जो होते हैं या फिर डेवलपमेंट जो होती है या फिर जो भी रिप्रोडक्टिव प्रोसेस होती है तो उन सभी चीज़ों को ये जो है रेगुलेट करती है। तो प्लांट हार्मोन बेसिकली आपका जो है तो ये प्लांट मतलब कि जो रहते हैं तो वहीं में प्रोड्यूस होते हैं और ये सारे केमिकल्स होते हैं फाइटो हार्मोन्स। तो मेनली ये सब्सटेंस होते हैं that is for photosynthesis process के लिए यूज होते हैं यहाँ पे। तो ऑप्शन टू आपका क्या, इसमें ऑप्शन थ्री आपका सही हो जाएगा। तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसी तरीके से देखिए हम लोग जो है कवर करते चलेंगे। अभी हम लोग बायोलॉजी पोर्शन कवर कर रहे हैं, इसके बाद जो है हम आपको पूरा केमिस्ट्री पूरा कंप्लीट आपको कवर कराएंगे। तो आपका जो है पूरा कंप्लीट हम जनरल साइंस आपका तैयारी करवा देंगे यहाँ पर आपको। और जो है जो भी क्वेश्चन पूछेगा तो वो सारा सारा हम लोग करते चलेंगे, जिससे कि आपको आइडिया हो जाए कि क्वेश्चन जो आपके आए थे तो ये एग्जाम में आपके उसी के अकॉर्डिंग है कि नहीं। तो इतना यदि आप लोग कर लेते हैं ना तो आप लोग मान के चलिए कि जो जनरल साइंस का जो पोर्शन आपका जिसमें पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आप लोग आराम से ट्वेंटी प्लस करके आइएगा, अगर आप लोग अच्छे से कवर करते हैं जितना भी हम आपको यहाँ पे करा रहे हैं तो। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और देखिए पीडीएफ जो हमने इसका ऑलरेडी आपको प्रोवाइड कर दिया है, तो लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।